Hello friends, welcome to my channel. Friends, corona महामारी की संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है और जैसे कि फ्रेंड्स आप लोग जानते हैं कि सरकार जो है वो 45 प्लस लोगों के लिए वैक्सीन ला चुकी है और बहुत सारे लोग लगा भी चुके हैं। और फ्रेंड्स अब सरकार जो है वो 18 प्लस लोगों के लिए वैक्सीन लाई है। तो आइए फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि वैक्सीनेशन का जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है उसको कैसे फिल करें, उसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए। तो इस वीडियो में मैं आपको पूरी डिटेल्स देने वाली हूँ, प्लीज एंड तक बने रहिए। और फ्रेंड्स सीधे चलते हैं लैपटॉप पे।
सो, दोस्तों अभी जो है हम गूगल डॉट कॉम पे आ चुके हैं। आप यहाँ पे जो है यहाँ पे आप COWIN करके भी अगर आप सर्च करेंगे तो आपको CowIN dot G O V dot in करके आ जाएगा। सो, दोस्तों यही वो वेबसाइट है CowIN dot G O V dot in, जहाँ पे आपको जाके वैक्सीनेशन के लिए रजिस्टर करना है। तो आप जो है सीधे इसको ऐसे क्लिक करके ओपन कर सकते हैं। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो है आपका ये वेबसाइट खुल जाएगी। यहाँ पे दोस्तों आपको आ, बहुत सारे नंबर्स भी आपको देखने को मिलेंगे कि टोटल वैक्सीनेशन जो है अभी कितने लोगों को लगी है। तो करीब करीब पंद्रह सौ छत्तीस लाख लोगों को दोस्तों वैक्सीनेशन लग चुकी है। उनमें से इतने लोगों को एक डोज मिला है, इतने लोगों को दो डोज मिला है, टोटल इतने लोगों को वैक्सीनेशन मिला है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं यहाँ पे जो है आपको देखने को मिलेंगी। अब दोस्तों यहाँ पे साइन इन के प्रोसेस के लिए आपको जो है यहाँ जाना पड़ेगा। आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको जो है अपना mobile number यहाँ पे डालना होगा। तो अब जो है दोस्तों हम क्विकली यहाँ पे अपना mobile number डाल के ओटीपी वेरिफिकेशन हम कर लेते हैं। सो, यहाँ पे मैंने अपना mobile number डाल दिया। अब जो है मैं गेट ओटीपी करके अपना ओटीपी वेरिफिकेशन कर लेता हूँ। सो बेसिकली आपके इस पूरे रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के लिए जो है ये नंबर जो है आपका रजिस्टर हो जाएगा और आपको इसी नंबर पे दोस्तों फर्दर जो भी अपडेट होंगे वो आपको मिलते रहेंगे। सो, दोस्तों ये है और आपको तीन मिनट के अंदर दोस्तों ये ओटीपी वेरिफिकेशन करना होता है। तो मैंने ओटीपी डाल दिया है। अब जो है मैं वेरीफाई एंड प्रोसीड कर सकता हूँ। तो दोस्तों ये करने के बाद दोस्तों देखिए आपका जो है ये रजिस्ट्रेशन का फॉर्म ओपन हो जाता है। अब चलिए यहाँ पे जो कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस दी हुई हैं पहले उसको भी पढ़ लेते हैं। सो देखिए दोस्तों यहाँ पे दिया हुआ है कि online registration and appointment is now open for 18 to 44 age group as well. तो देखिए फ्रेंड्स, पहले था कि 45 एज के ऊपर के लोगों के लिए वैक्सीनेशन हो रहा था, अभी जो है ये 18 टू 44 एज ग्रुप के लिए भी दोस्तों ये ओपन हो चुका है। तो यहाँ पे जो है आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन स्टार्ट कर सकते हैं। प्लस दोस्तों ये बाकी और भी टर्म्स कंडीशंस हैं।
फिर यहाँ पे एक और चीज़ है दोस्तों कि आप एक Registration से अपने जो फैमिली मेम्बर्स हैं उनको भी दोस्तों आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो उसका जो भी प्रोसेस होगा दोस्तों वो जो है मैं आपको बताता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए, सो आपके जो आज की डेट में जो वैक्सीन्स अप्रूव्ड हैं वो है दोस्तों, एक है कोवैक्सीन और एक है कोवि COVISHIELD. सो जो आपका कोवैक्सीन है दोस्तों वो जो है आपका उसका जो सेकेंड डोज है वो जो है 28 टू 48 42 डेज बाद लेना है आपको फर्स्ट डोज लेने के। और जो सेकंड जो आपका COVISHIELD है दोस्तों उसमें जो सेकंड डोज है आपका 28 टू 46 डेज के अंदर जो है आपको लेना होता है। तो ये जो है ये बेसिक से आपके टर्म्स एंड कंडीशंस हो गए। अब जो है अब हम चलते हैं यहाँ पे Registration करने के लिए। सो दोस्तों देखिए यहाँ पे एक और चीज़ दी हुई है कि you can register four members with one mobile number. तो जैसा मैंने आपको बताया एक अकाउंट के अगेंस्ट में चार लोगों को आप जो है वो रजिस्टर कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है आप रजिस्टर मेंबर पे क्लिक कीजिए। रजिस्टर मेंबर क्लिक करने पे दोस्तों यहाँ पे देखिए आपका ये Registration का फॉर्म ओपन हो जाता है। इस Registration के फॉर्म में दोस्तों आपको जैसा मैंने बताया था आपको एक फ़ोटो आईडी प्रूफ देनी होती है। उस आईडी प्रूफ का क्या नंबर है आपको वो बताना होता है, आपको अपना नाम बताना होता है, आपको अपना जेंडर बताना होता है और साथ ही साथ आपका ईयर ऑफ बर्थ क्या है आपको वो भी यहाँ पे डिक्लेयर करना होता है। तो अब जो है पहले हम फ़ोटो आईडी प्रूफ यहाँ पे अपलोड करेंगे। सो देखिए दोस्तों यहाँ पे आ, आपको Adhaar कार्ड आप दे सकते हैं, Driving Licence दे सकते हैं, PAN Card दे सकते हैं, Passport दे सकते हैं। जिन लोगों के पास उनका Pension Passbook हो वो भी आप अपलोड कर सकते हैं। NPR Smart Card दोस्तों आप वो भी अपडेट कर सकते हैं, या तो दोस्तों Voter ID है वो भी जो है आप यहाँ पे अपना एज अ KYC प्रोवाइड कर सकते हैं। तो यहाँ पे डॉक्यूमेंट में दोस्तों तीन चार पाँच छः सात सात डॉक्यूमेंट दोस्तों एक्सेप्ट होते हैं। तो हम जो है आज जो है PAN Card अपना यहाँ पे अपलोड करेंगे। तो PAN Card का नंबर जो है पहले मुझे यहाँ पे एंटर करना होगा। सो मैं जल्दी से ये पूरा प्रोसेस जो है अब कंप्लीट करता हूँ। सो दोस्तों ये जो है हमने अपना PAN Card डाल दिया है और PAN Card में जो आपका नाम है दोस्तों वही जो है आपको यहाँ भी डालना है। तो name as per PAN card दोस्तों ये भी हमने एंटर कर दिया है। जेंडर जो है ये हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। आ, दोस्तों तो I think वो कुछ एरर आ रहा था तो यहाँ पे इसने एक्सेप्ट कर लिया है। अब जो है हमने यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट कर दिया है। जो ईयर ऑफ बर्थ है दोस्तों वो हम यहाँ डाल देते हैं। आपको पूरा अपना डेट ऑफ बर्थ नहीं डालना है, सिर्फ आपको ईयर डालना है। तो जैसे ईयर ऑफ बर्थ हम 1990 है तो हमने यहाँ पे सिर्फ 1990 डाला है। उसके बाद दोस्तों आप जो है यहाँ पे डायरेक्टली रजिस्टर के लिए क्लिक कर सकते हैं। तो जैसे ही आप रजिस्टर के लिए क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे आपको ऊपर जैसा आपने मैसेज देखा कि इंडिविजुअल Registration सक्सेसफुल। सो उसके बाद जो है दोस्तों इमीडिएटली हमें मोबाइल पे भी मैसेज आ गया है कि dear Khushboo Raj, you are successfully registered for COVID vaccination reference ID. और दोस्तों उसमें जो है आपको एक हेल्पलाइन भी दिया हुआ है, हेल्पलाइन 1075, और अगेन आपका जो वेबसाइट है cowin.gov.in, तो ये भी यहाँ पे दिया हुआ है। अब दोस्तों जैसा हमने शुरू में बताया था कि आप एक mobile number के अगेंस्ट में चार अपने फैमिली मेम्बर्स को आप ऐड कर सकते हैं। तो अब जो है अब यहाँ पे हम अपने फैमिली मेम्बर को ऐड करेंगे। तो इसमें जो है मान लीजिए हम Voter ID प्रोवाइड कर सकते हैं। तो Voter ID का दोस्तों हम नंबर यहाँ पे डाल देंगे अभी। तो दोस्तों ये जो है हमने Voter ID का जो भी हमारा था Voter ID नंबर जो है हम यहाँ पे डाल देते हैं। सो, एक बार आप डेफिनेटली सबमिट करने से पहले इसको री वेरीफाई ज़रूर कर लीजिए। X K nine one seven zero eight zero four, हाँ ऐसे करके दोस्तों आप यहाँ पे रजिस्टर ऐड कर दीजिए। तो देखिए दोस्तों जो भी जो है आपके मेंबर्स आपने ऐड किए हैं उनकी भी एंट्री जो है आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। सो, दोस्तों मैं सिर्फ जो है दो लोगों के यहाँ पे ऐड करना चाहता था तो वो मैंने कर दिया है। अगर आप और भी लोगों के करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, लेकिन एक mobile number के अगेंस्ट में जो है सिर्फ चार जो है आप ऐड कर पाएंगे। तो अब जो है मैं दोनों के यहाँ पे शेड्यूल करके करने के लिए यहाँ रिक्वेस्ट ऐड कर देता हूँ और उसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पे शेड्यूल नाउ पे क्लिक कर देता हूँ। तो अब जो है दोस्तों देखिए आपको यहाँ पे ऑब्वियसली शेड्यूल करेंगे तो जो भी आपका पिन कोड है दोस्तों उसके बेसिस पे जो भी नज़दीकी अस्पताल या सेंटर होगा उसके सजेशंस ये आपको दिखा सकता है। आ, तो देखिए दोस्तों यहाँ पे सो तीन चार दो तीन चार तारीख को दोस्तों तो ये पूरा बुकड नज़र आ रहा है। और उसके बाद जो है यहाँ पे फ़िलहाल आ, कोई वैक्सीनेशन सेंटर फ़िलहाल हमें देखने को नहीं मिल रहा है। एक काम करते हैं, तो अब जो है अब हम स्टेट सेलेक्ट कर लेते हैं और डिस्ट्रिक्ट के उस पे जाते हैं। हो सकता है कि आ, मैं जिस पिन कोड के लिए अप्लाई कर रहा हूँ शायद वहाँ पे ना हो। सो देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो है हमें काफ़ी वैक्सीनेशन सेंटर्स जो हैं हमें देखने को मिल रहे हैं। तो अब जो है इसमें से हमें कोई भी वैक्सीनेशन सेंटर जो आ, मेरे नज़दीक में आता होगा वो मैं यहाँ सेलेक्ट कर लेता हूँ। सो देखिए मेरे पिन कोड के पास में तो ये सारे सेंटर्स हैं आ, मेरे लोकेशन से, बट ये जो है दोस्तों यहाँ पे फ़िलहाल अवेलेबल नहीं है। तो अब जो है मैं और स्क्रॉल डाउन करता हूँ, मैं देखता हूँ कि और कहाँ पे मेरे नज़दीक ही खाली होगा। सो सो दोस्तों फ़िलहाल तो सारे के सारे 45 प्लस वाले ही यहाँ पे सेंटर्स देखने को मिल रहे हैं। सो दोस्तों ये जो है I think हमारे इस लोकेशन में कोई सेंटर फ़िलहाल तो अवेलेबल नहीं दिखा रहा है, बट जो भी अवेलेबल हो दोस्तों आप जो है वो सेलेक्ट कर लें। और मे भी शायद इसलिए दोस्तों क्योंकि बेंगलोर में फ़िलहाल अभी लॉकडाउन चल रहा है दो हफ्ते का, तो शायद इसलिए दोस्तों ये सारी जो हैं यहाँ पे अभी सबके लिए ओपन नहीं हुआ, या ये भी हो सकता है कि शायद अभी वैक्सीनेशन जो है वो सारे अवेलेबल नहीं हो, पर्याप्त मात्रा में अवेलेबल ना हो। तो जो भी है दोस्तों I hope आपको ये ओवरऑल प्रोसेस जो है वो डेफिनेटली समझ में आ गया होगा और आप कुछ ऐसे ही जो है फॉलो करके अपना भी वैक्सीनेशन के लिए Registration करवा सकते हैं।
तो चलिए फ्रेंड्स, I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आए हो और इस वीडियो में बहुत ही बारीकी से बताया गया है कि कैसे Registration का फॉर्म फिल करना है। और फ्रेंड्स ऐसा देखा गया है कि जिन लोग और फ्रेंड्स ऐसा देखा गया है कि जिन लोगों को वैक्सीनेशन लग चुका है उन लोगों में कोरोना से संक्रमित होने के चांसेस बहुत ही कम होते जा रहे हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले दिन एक नया ब्लॉग लेकर। तब तक के लिए गुड नाइट, बाय बाय।